Gujarat में कल पाँच बजे शाम से आज के पाँच बजे शाम तक कुल कोविड के तीन सौ इक्यानवे पॉजिटिव केसेस आए हैं। इसी अरसे में चौदह ऐसे लोग हैं कि जिनका दुखद अवसान कोविड के संक्रमण की वजह से प्राथमिक कारण है, दुखद अवसान हुआ है। बीस ऐसे लोग हैं कि जिनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी थी और इनको कोविड के संक्रमण होने के कारण से इनका दुखद अवसान भी हुआ है। आज इसी पाँच बजे तक के चौबीस घंटे में एक सौ इक्यानवे वन नाइन्टी वन जितने लोग हैं जो डिस्चार्ज हो गए हैं और उसके साथ हमारी रिकवरी रेट उनचालीस पॉइंट पाँच तीन प्रतिशत thirty nine point five three percent है। अभी जितने पेशेंट्स एक्टिव हैं, यानी कि हॉस्पिटल में उनकी जो इलाज हो रही है, उसमें से छः हज़ार एक सौ अड़तालीस ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल स्टेबल हैं। अड़तीस ऐसे लोग हैं कि जो क्रिटिकल हैं, वेंटिलेटर पर हैं और आज तक चार हज़ार चार सौ निन्यानवे, four thousand four hundred and ninety nine ऐसे लोग हैं कि जिनका बिल्कुल अच्छे से इलाज होके डिस्चार्ज हो गए हैं। आज वर्तमान पत्र में एक किस्सा का उल्लेख किया था। दानी लिमड़ा के एक रहीश थे जिनकी कोविड पॉजिटिव थे, ये बीमार थे, इनकी इलाज हुई थी। उसके बाद डिस्चार्ज होने के बाद इनका मृतदेह दानी लिमड़ा के बीआरटीएस बस स्टैंड में मिला गया था। इस बात को लेके सरकार ने तुरंत ही एक इंक्वायरी के लिए एक senior officer Shri JP Gupta ji पूर्व कमिश्नर हेल्थ भी रह चुके हैं, उनको खास ये काम सौंपा है और ये अपना रिपोर्ट चौबीस घंटे में यानी कि कल दोपहर तक देंगे और उसके सामने जो भी इसमें जवाबदार होंगे सरकार इसमें स्ट्रिक्ट एक्शन लेने के लिए एक निर्णय ठान लिया है। ऐसे ही एक और चीज़ आज जिसका उल्लेख पेपर में भी था, हम कहना चाहेंगे इसमें कि एक धमण नाम का एक वेंटिलेटर हमारे यहाँ खास इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी हुई है, फैब्रिकेशन हुई है और इसको अब यूज़ करने की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है हमारे अलग-अलग सेंटर्स में। अभी आप सब जानते हैं कि पूरे विश्व में अनेक-अनेक देशों में अभी कोविड का संक्रमण और एपिडेमिक महामारी जो चल रही है, इसको लेके सभी जगहों पर वेंटिलेटर्स जो इसके लिए बहुत ही एक अहम ज़रूरी एक इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है, इसकी बहुत बड़ी शॉर्टेज है, यानी कि तंगी है, बिल्कुल मिल नहीं रहे हैं। वैश्विक कक्षा से अगर इसे हमें आयात करना हो, ख़रीदना हो तो बिल्कुल मिल नहीं रहे हैं। अनेक विकसित देशों में भी इसकी बहुत बहुत ही ज़बरदस्त शॉर्टेज है, यानी कि इसकी घट है। ऐसे संजोगों में एक देश के प्रति प्रेम की भावना से राजकोट के एक ज्योति सीएनसी के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो विश्व की बहुत ही एक प्रख्यात कंपनी मानी जाती है, वहाँ के जो टीम है उन्होंने एक तय किया कि हम अपने देश के लिए ऐसा एक चैलेंज है तो हम खुद ये वेंटिलेटर्स बनाने का एक अपना देश भी परावलंबी न रहे और हम खुद अपने लिए वेंटिलेटर्स बना सकें, इस भावना से उन्होंने दमन नाम का वेंटिलेटर भी बनाया है। इसको EQDC, जिसे electronics quality and development centre, इसने भी टे, टेस्ट करके चेक करके इसकी पूरी अप्रूवल भी दी थी और हमारे जो निष्णात डॉक्टर्स हैं उनकी टीम ने भी इसे देखा था और इसकी अप्रूवल भी मिली थी। इसको अब अलग अलग सेंटर्स में इनफैक्ट वसाया भी गया है। इसे सरकार को निःशुल्क धोरण पे मिला है और इसे CSR के फंड से सरकार को प्राप्त हुआ है और MOU किया गया है। अब इसकी छोटी मोटी जो इसमें अभी और भी एक्सेसरीज ऐड करने हैं, इसकी भी प्रक्रिया चल रही है। इसके टेक्नीशियंस आके उन्होंने बताया भी है कैसे यूज़ करना है और अनेक स्थलों पर इसकी यूटिलाइजेशन शुरू भी हो गई है। और गुजरात में जो पहल हुई है इसको देख के भारत सरकार ने भी निर्णय लिया है कि ये धमन वेंटिलेटर्स पूरे भारत के लिए भी इसे खरीदने की एक संभावना को लेके भारत सरकार भी इसमें उनके साथ बातचीत कर रही है। अनेक राज्यों में से भी इसके इंक्वायरीज आए हैं, पूछताछ हुई है और इसका वहाँ भी, क्योंकि अभी विश्व कक्षा में वेंटिलेटर्स बिल्कुल मिल नहीं रहे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में इस कंपनी के और इनकी पूरी एक भावना के साथ जो किया गया है ये वाकई एक बहुत ही एक अभिनंदन के पात्र काम है। और हमारी टीम्स भी इसमें और भी कुछ छोटी मोटी अगर इसमें बाकी है कोई एक्सेसरीज़ की, जैसे हाई फ्लो नेज़ल कैन्यूला, फिर इसी तरह से जो ऑक्सीजन फ्लो मीटर है और वैसे ही जो सर्किट्स हैं इसके कहते हैं और ह्यूमिडिफायर्स, इस सब का भी प्रावधान उन्हीं के साथ रह के करने की प्रक्रिया भी चल रही है। कल इसकी फिर से इन एक्सेसरीज़ के साथ भी टेस्टिंग करने का एक शेड्यूल किया गया है। तो ये सब देखते हुए हमें गौरव लेना चाहिए कि हमारे ही देश की, हमारी राज्य की एक कंपनी ने इस चुनौती को आ, उठा लिया है और खरे और हम सबकी सहायता के लिए कोविड की लड़ाई में हम जीतें, इस दिशा में उनकी भी मदद मिली है। आज फाइनली एक छोटी सी सक्सेस स्टोरी, नफीसा बानू मोहम्मद यूनिस खजूरीवाला नाम की तेईस वर्ष की एक महिला जो पूरी सगर्भा अवस्था में थी, तीस अप्रैल को एसएसजी हॉस्पिटल बड़ौदा गई और उन्होंने अपने बच्चे का डिलीवरी भी वहाँ हुआ था और बच्चा जो है दो किलोग्राम वेट यानी कि थोड़ा under weight, low birth weight baby भी था। लेकिन अगले दिन उनको जो लक्षण भी आए थे और वहाँ से टेस्ट किया गया तो ये कोविड पॉजिटिव पाई गई। तुरंत ही बच्चे को माँ से अलग किया गया क्योंकि अगर बच्चा टेस्ट किया गया था वो नेगेटिव रहा और इसीलिए अलग रख के दोनों की ट्रीटमेंट भी चालू रही। और फिर पूरी उनकी जो इलाज थी, चिकित्सा पूरी होने के बाद 11 मई को वो अपने बच्चे को लेके नेगेटिव दो बार टेस्ट होने के बाद वापस घर आए हैं और उन उनके हॉस्पिटल का पूरा वातावरण, भावावरण बहुत पसंद आया। उन्होंने कहा है कि वहाँ के लोगों ने उनकी बहुत अच्छी देखभाल रखी, बच्चे की भी बहुत अच्छी देखभाल रखी और वहाँ सभी सुविधा, स्वच्छता, ये सब, खाना, ये सब कुछ बहुत ही उत्कृष्ट था और वो सबको धन्यवाद देते हैं। हम सब भी जो अविरत हज़ारों की संख्या में हमारे जो हेल्थ के टीम मेंबर्स, डॉक्टर्स से लेके स्पेशलिस्ट्स और नीचे जो पैरामेडिक स्टाफ हैं, क्लीनर्स और हमारे जो नर्सेज हैं, सब जो उम्दा काम कर रहे हैं, उन सब की हम लोग भी एक नोंद लें और उनकी भी हम सब एक अपना एक आभार भी व्यक्त करें। नमस्कार।